हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे किस तरीके से आप gst का USER ID और password फॉरगेट कर सकते हैं। वैसे तो ये बहुत छोटी और मतलब छोटी वीडियो होने वाला है, पर ये बात भी बहुत छोटी है पर बहुत यूज़फुल चीज़ है, क्योंकि ये कई बार होता है कि आप gst पोर्टल के अंदर कई बार ऐसा होता है कि आपका USER ID और password कभी-कभी ओपन नहीं होता। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं अनस मलिक और आप देख रहे हैं Acomm Solution. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अभी कोई से भी ब्राउज़र के ऊपर आपका gst पैनल ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप gst पैनल या gst पोर्टल आप ओपन करेंगे, उसका सिंपल से यूआरएल है gst.gov.in। आप सिंपली उसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देखिए लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अब लॉगिन के बाद एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं ना आपके पास USER ID है ना आपके पास password है, तो मैं इस तरीके से आपको लेके चल रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ है फॉरगेट यूज़र नेम। आप आपको यूज़र नेम ही, आपका नाम ही भूल गए हो आपके, फॉरगेट यूज़र नेम करना है अगर आपको, तो उसके लिए आपको सिंपली फॉरगेट यूज़र नेम पे करना पड़ेगा। उसके बाद आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको ये चीज़ों में से कोई सी देना पड़ेगा, ID, GSTIN number, UIN number या GSTP ID या USER ID। अब आपको USER ID पता होता तो आप यहाँ पे थोड़ी ना आते। तो आपको जाहिर बात है जब आपको कुछ फॉरगेट करना है तो कुछ ना कुछ तो आपके पास होना चाहिए। तो सबसे ज़्यादा बेटर चीज़ आपके पास मिलेगा आपका gst number। आपके पास कोई कॉपी होगा, अदरवाइज़ आपके पास कहीं ना कहीं gst number लिखा होगा, तो आप सिंपली अपना gst number यहाँ पे पूरा का पूरा कॉपी कर सकते हैं। और मैं सिंपली कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे ले लेता हूँ कैप्चा। ठीक है, मैंने ये कैप्चा को भी ले लिया है। अब मैं जनरेट ओटीपी कर लेता हूँ। तो मैंने ये ओटीपी डाल दिया है। अब मैं इस ओटीपी को सबमिट करता हूँ। ठीक है, तो ये मेरे को सिंपली बोल रहा है कि आपके ईमेल के ऊपर हमने आपका सिंपली मतलब आपने इसमें बता दिया है कि यहाँ पर आपका जो ईमेल एड्रेस डाला हुआ है उसके अंदर हमने आपका यूज़र नेम आपको बता दिया है। तो आप अपना यूज़र नेम चेक कर सकते हैं। अब आपको यूज़र नेम मिल चुका होगा, तो अभी आपको, आपको क्या करना है, यूज़र नेम के बाद आपको फॉरगेट, आपको सिंपली यूज़र नेम के बाद आपको फॉरगेट password पे क्लिक कर देना है। सेम प्रोसेस रहेगा, आपको यूज़र, आपको जो आपका यूज़र नेम मिला हुआ है आप यूज़र नेम रखेंगे, यूज़र नेम को आप फॉरगेट करेंगे। उसके लिए सेम आप यूज़र नेम रखने के बाद आपने कैप्चा रखा और कैप्चा करने के बाद आपने सीधे ओटीपी सेंड कर दिया। आपको सेकेंड एक ओटीपी आ चुका होगा। तो मेरे पास ओटीपी आ चुका है। मैं देखिए यहाँ पे ओटीपी को सबमिट करता हूँ, कंटिन्यू आप करेंगे। अब सिंपल आपके पास एक ऑप्शन आ चुका होगा कि आप अपने यहाँ पर न्यू कोई भी आपका नया password यहाँ पे रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक नया password रख लेता हूँ। आपने देख लिया होगा यहाँ पर सभी चीज़ें आपसे मांगी गई हैं। आपका लॉ कैप्स होना चाहिए, मतलब छोटे स्मॉल वर्ड्स होने चाहिए, लार्ज वर्ड होने चाहिए, उसमें कोई नंबर होना चाहिए, सिंबल्स होना चाहिए और वेरीफाई थोड़ा सा password कम से कम पंद्रह डिजिट का होना चाहिए यहाँ पर आपका।
सिंपली मैंने देखिए सबमिट कर दिया। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाह रहा था, वो ये कि आप अपने पिछले पांच लास्ट password नहीं रख सकते। जो भी आपने password पांच बार रखा हुआ है आप वो चीज़ यहाँ पे नहीं रख सकते। यहाँ पे मैं बिल्कुल फ्रेश password रख रहा हूँ और देखे होंगे आप। अब यहाँ पे मेरे पास यूज़र नेम, मैंने पहले आपका यूज़र नेम फॉरगेट करा, अब मैंने password फॉरगेट करा। अब मैं आपको सिंपली लॉगिन करके दिखाता हूँ। तो जैसे हम लोगों ने दोनों password को फॉरगेट कर लिया है, अब आपके पास दोनों आके होंगे, आप सिंपली आप दोनों को क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.